एक युवक अपनी Bolero से जब अपनी मां को लेकर जा रहा था तो रास्ते में जहां पर वो रुका वहां पर उसने अपनी Bolero गाड़ी को खड़ा कर दिया। सड़क किनारे जैसे ही उसने गाड़ी को खड़ा किया, अपने आप वहां से चला गया। पिछली सीट पर उस युवक की मां सवार थी, मां बैठी थी। लेकिन वो युवक जब अपनी गाड़ी से उतरा तो हैंड ब्रेक लगाना भूल गया। पहाड़ों पर हम पहले भी कहते आए हैं कि अक्सर हैंड ब्रेक लगाना जब आप अपनी गाड़ी को खड़ी करके जाते हैं तो बहुत ज़रूरी हो जाता है। ऐसे में उस युवक ने लापरवाही की, या यूं कहें कि वो हैंड ब्रेक लगाना भूल गया। लेकिन जब थोड़ी देर बाद वापस आया, पता चला कि जब वो हैंड ब्रेक लगाना भूल गया तो उस, वो जो है Bolero गाड़ी अपने आप पीछे चलना शुरू हो गई, जिसके बाद गहरी खाई में जा, जा गिरी। ये भी बताया जा रहा है कि गाड़ी जो है, अ, अ, गाड़ी तकरीबन खाई में जाने से पहले 100 से 150 मीटर तक चली। अब जो है युवक के मां की मौत हो गई है। मामला शिमला के ठियोग का है। Bolero का नंबर एच पी नौ ए छः तीन नौ सात बताया जा रहा है। मृतक महिला की पहचान विद्या देवी के रूप में हुई है। पुलिस ने ठियोग थाना में मामला दर्ज किया है। ऐसे में खबर को बताने का मकसद ये भी है कि पहाड़ों पर जब भी आप सफ़र करें, खासकर मैदानी क्षेत्रों से जो लोग आते हैं, कई बार दुर्घटनाएं होती है और ये मालूम चलता है कि मैदानी क्षेत्रों से जो लोग पहली बार दूसरी बार पहाड़ों पर आए हैं और, अ, जो है गाड़ी चला रहे हैं, वो सर्पीली सड़कों पर, घुमावदार सड़कों पर उतनी बेहतर तरीके से गाड़ी नहीं चला पाते जितनी बेहतर तरीके से आप मैदान में चलाते हैं, क्योंकि ज़मीन आसमान का फ़र्क है जब आप मैदानी क्षेत्रों से पहाड़ी क्षेत्रों में ड्राइव करते हो। ऐसे में आप बेहद ध्यान रखें।